सुप्रीम कोर्ट ने विवादित स्थल पर राम मंदिर निर्माण का फैसला सुनाया है। साथ ही साफ कर दिया कि विवादित हिस्से का बंटवारा नहीं होगा। यानी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि विवादित जमीन रामलला की है। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को खारिज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि हाई कोर्ट ने तीन हिस्से किए थे, जो तार्किक नहीं थे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में मुस्लिम पक्ष को मस्जिद के लिए पाँच एकड़ जमीन अलग देने की बात कही गई। साथ ही कहा कि केंद्र सरकार मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट और इसके नियम बनाए। सुप्रीम कोर्ट ने तीन महीने में केंद्र सरकार को ट्रस्ट और इसके लिए स्कीम बनाने को कहा है। सुप्रीम कोर्ट मुस्लिम पक्ष को पाँच एकड़ की वैकल्पिक जमीन उन्नीस सौ तिरानवे की अधिग्रहित जमीन में से देने की बात कही या फिर अयोध्या में ही कहीं मस्जिद के लिए राज्य सरकार से जमीन देने की बात कही। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि निर्मोही अखाड़ा का दावा छह साल की समय सीमा के बाद दाखिल हुआ है, इसलिए दावे से बाहर है, यानी निर्मोही अखाड़े के दावे को खारिज कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी साफ किया कि टाइटल यानी जमीन का दावा केवल आस्था से साबित नहीं होता। सहारा समय के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
इन तमाम बिंदुओं पर दिन भर हम चर्चा करते रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट ने क्या क्या फैसला सुनाया वो सब हम सबके संज्ञान में भी आ चुका है। एक बार फिर हमने रिमाइंडर के लिए आपको ये रिपोर्ट दिखाई। मयूर पारिख साहब, दरअसल मुंबई की और महाराष्ट्र की राजनीति में और तमाम उथल पुथल के बीच आज एक बहुत ही बड़ा ऐतिहासिक फैसला आया। एक आपकी वरिष्ठता क्या कहती है इन फैसलों के के उस आयाम को ध्यान में रखते हुए, जहां की महाराष्ट्र अब किस नज़रिए से आगे बढ़ता हुआ देख पा रहा है?
देखिए, राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विषय जो है वो मुंबई के सबसे ज्यादा करीब है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद में जब कार सेवा हुई थी और वो जो पूरा प्रकरण हुआ था, उसके बाद में मुंबई के अंदर सीरियल ब्लास्ट हुए थे, जिसके बाद पूरे देश के अंदर दंगे भड़क उठे थे। तो कुल मिलाकर ये जो राजनीति थी महाराष्ट्र की, मुंबई की और देश की, ये पूरी तरह से कार सेवा के बाद में पलट गई थी। एक जनमानस बदल गया था, राजनीति की दिशा बदल गई थी, लोगों का लोगों की सोच बदल गई थी। शिवसेना जो उससे पहले तेज तरार रूप में नहीं चल रही थी, वो महाराष्ट्र में पावर में आई थी। शिवसेना और बीजेपी ने मिलकर 1999 में सत्ता बनाई, जिसके बाद वो दूसरा चुनाव हार गए। केंद्र में भी जो है वाजपेयी की सरकार बनी। मुंबई और महाराष्ट्र में इस फैसले का उस वक्त में बहुत बड़ा असर देखने को मिला था। लेकिन आज जब मैं देखता हूं पलट के, आज फैसला आ गया, फैसले आने के बाद जिन जिन जगहों पर मैं गया हूं वहां कहीं पर भी इसके बारे में कोई विशेष चर्चा नहीं हो रही थी, ना कोई डिस्कशन हो रहा था नुक्कड़ पे, न पान वाले के यहाँ पे कोई ज्यादा डिस्कशन हो रहा था, ना कोई पटाखे फोड़ रहा था, ना ही कोई ढोल पताशे बजा रहा था, बल्कि कुछ एक जगहों पर हमको पुलिस जरूर दिखी। जो सेंसिटिव एरियाज हैं, चुनाव के दौरान भी वो एरिया सेंसिटिव रहते हैं, उन्हीं जगहों पर हमको विशेष पुलिस फोर्स दिखाई दिया। हाँ, पेट्रोलिंग करती हुई हमको पुलिस जो है वो मुंबई में ज्यादा दिखाई दी, लेकिन जो मुंबई का वातावरण है वो बहुत ज्यादा रिलैक्स्ड लगा, शांत लगा। जहां तक पॉलिटिकल बात करते हैं तो आज जिस तरह से राम जन्मभूमि का फैसला, जी।
इससे अच्छी बात और क्या हो सकती थी साहब? आपने कहा कि मुंबई बहुत रिलैक्स था, सड़कों पर आम जनजीवन बिल्कुल निश्चिंत भाव से चल रहे थे, इससे अच्छी बात देश के लिए और क्या हो सकती है?
जी बिल्कुल, लेकिन जो हम राजनीतिक बात यदि करेंगे कि इसके पॉलिटिकल इंप्लीकेशंस क्या हैं, तो जैसे ही सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ गया उसके तुरंत बाद ही हमें वो सरगर्मियां मुंबई में देखने को मिली।
जी
जो मुख्यमंत्री थे देवेंद्र फडणवीस, उन्होंने मुंबई में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जिसके बाद वो राम मंदिर में चले गए महाआरती करने के लिए। शिवसेना के अध्यक्ष जो है उद्धव ठाकरे, उन्होंने ढाई बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि 24 नवंबर को जो है मैं खुद भी अयोध्या जाऊंगा। तो कुल मिलाकर यहां पे जो राजनीतिक गतिविधियां हैं वो आज पूरी तरह से मुंबई में देखने को मिली है। अब जहां तक मुंबई में सियासी दांवपेच फंसा हुआ है, शिवसेना के अध्यक्ष उद्धव ठाकरे ने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उस दौरान उन्होंने एक वाक्य खास तौर पे रिपीट करके कहा था कि जो राम जन्मभूमि का फैसला आने वाला है वो न्यायिक प्रक्रिया है, कोई भी राजनीतिक दल इसका फायदा उठाने की कोशिश ना करे।
जी।
तो शिवसेना इस समय इस बात को लेकर डरी हुई है कि कहीं बीजेपी इसका फायदा ना उठा ले। वहीं बीजेपी जो है वो इस समय खुलकर कोई बयानबाजी नहीं कर रही है, लेकिन महाराष्ट्र की राजनीति में क्योंकि यहां पर इस समय जो है कोई सरकार नहीं है, केयरटेकर चीफ मिनिस्टर है देवेंद्र फडणवीस, और हो सकता है कि यहां पे चुनाव भी हो जाए या फिर यह भी हो सकता है कि राम जन्मभूमि के फैसले के बाद में शिवसेना को कांग्रेस समर्थन देती है या नहीं।
जी।
तो कुल मिलाकर यहां पर राजनीतिक हलचल जो है पॉलिटिकल मायने में बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी आने वाले दिनों में।
ठीक सर, मतलब फिफ्टी फिफ्टी सब कुछ नजर आ रहा है। शाइस्ता अंबर जी, आ, आ, ये एक खामोशी टूटी है जहां जाकर लगता है कि नई रोशनी इस देश को मिली है। ये लग रहा था दिन में जब तक कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई थी कि शायद रिव्यू पिटीशन के लिए मामला कदम आगे बढ़ाया जाएगा, लेकिन सुन्नी वक्फ बोर्ड ने जिस तरीके से, जिस समझदारी से और बहुत ही सलीके से जवाब दिया कि हम कोई भी फैसला के खिलाफ रिव्यू पिटीशन में नहीं जा रहे हैं और उन्होंने स्वागत किया है, तो एक वो जनमानस जहां की कुछ लोग इसका एक फायदा अपने निजी हित के लिए उठाना चाह रहे थे, वहां जाकर क्या पूरे और पक्के तौर पर ताले लग गए हैं?
जी हाँ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं संजय जी, क्योंकि ये फैसले का इंतज़ार सिर्फ हिंदुस्तान के सभी धर्म व समुदाय और वर्ग को लेकर के ही नहीं था, बल्कि पूरी दुनिया इस फैसले पे पूरी तरह से नज़र रखे थी और वो क्रिया की प्रतिक्रिया की प्रतीक्षा में बैठी थी कि यहाँ पर क्या होने वाला है। क्योंकि देश में छह महीने के अंदर, तीन चार महीने के अंदर जो बड़े बड़े ऐतिहासिक फैसले हुए हैं, उससे हमारे देश के सरकार को लेकर के और यहाँ की आवाम को लेकर के काफी लोगों के सवालात उठते थे। आज जब इस तरह का फैसला आया है, ये एक ऐसा फैसला आया है जिससे लोगों को एहसास हो गया होगा कि हमारा देश दुनिया का सबसे प्यारा और सबसे सबसे ज्यादा एक अध्यात्म देश है, जहाँ पे संविधान के सम्मान और संविधान पे भरोसा रहते हुए न्यायपालिका के हर वो फैसले का स्वागत कर दिया जाता है, ताकि हम लोगों के अंदर आपसी प्यार और सौहार्द बना रहे। शांति हम लोगों के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। मस्जिद और मंदिर बाद में है, जब इंसान बचेगा, देश बचेगा, तभी मंदिर और मस्जिद भी बचेंगे और तभी मंदिर और मस्जिद आबाद रहेंगे। जब इंसान ही नहीं रहेगा तो हम काकड़ पाथर का वो क्या इमारत क्या करेंगे हम? जब तक हम इंसान की सुरक्षा नहीं करेंगे, इंसान के दिल में प्यार नहीं बैठा लेंगे, एक दूसरे के दिल में भरोसा नहीं रखेंगे। हमें संविधान पे भरोसा था और देश के न्यायालय पर जो भी फैसला आएगा हम लोग स्वीकार करने के लिए पहले से ही ये देश की आवाम तैयार थी और इसलिए इस फैसले को हम लोग।
ये बात बिल्कुल आपने सही कही है। पहले से ही सबने कहा था कि न्यायालय का जो सर्वोच्च अदालत का जो भी फैसला आएगा उसको सर्वमान्य माना जाएगा और सब उसका स्वागत उसी तरीके से सबों ने किया भी है, इसमें कोई दो मत नहीं है। पटना में मुकेश कुमार आप हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मुकेश जी, क्या लगता है आने वाले वक्त में झारखंड में भी चुनाव है, घोषणा हो चुकी है, पहले फेज का चुनाव इसी महीने के आखिरी तारीख को होना है। क्या इस फैसले को हम उस नजरिए से देख सकते हैं जहां जाकर राजनीति कहीं दूसरी दिशा में कहीं जाती हुई नजर आए, या फिर एक सहज और सामान्य तरीके से इसे लिया जाएगा, क्योंकि जिसकी अपेक्षा इस देश ने आज की है और जिसको लेकर दर्शाया भी है तमाम जनमानस ने?
बिल्कुल संजय जी, सबसे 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 पहले तो देश के लिए आज एक अत्यंत महत्वपूर्ण दिन है। आज एक बड़े लंबे समय के बाद एक अत्यंत उलझे हुए मामले को सर्वोच्च न्यायालय के सकारात्मक निर्णय ने विराम दिया है और इसका जनता ने सहर्ष उसको स्वीकार किया है, हर एक पक्ष ने इसको स्वीकार किया है। सर्वोच्च न्यायालय की की जो भूमिका होती है, देश की आज़ादी के बाद जितने बड़े उलझे मामले आए हैं सर्वोच्च न्यायालय के के के, के द्वार पे, उसका उसने जिस ढंग से निर्णय दिया है और जनता को जो रास्ता दिया है, उसके लिए सर्वोच्च न्यायालय न्यायिक व्यवस्था, जो हमारे देश की न्यायिक व्यवस्था है, उसकी भूरी भूरी प्रशंसा होनी चाहिए।
जी।
जहाँ तक निर्णय है और इसके राजनीतिक परिणाम हैं तो राजनीतिक परिणाम अवश्य दिखाई देंगे, क्योंकि ये जो मामला था वो इतिहास, धर्म, राजनीति और न्यायिक प्रक्रिया से उलझा हुआ था, तो कहीं ना कहीं उसके सभी स्थानों पे इसके प्रभाव दिखाई पड़ने चाहिए थे। ये बड़ी अच्छी बात है कि ये दिखाई नहीं पड़, पड़ रहा है और दिखाई नहीं पड़ेगा। जिस ढंग से आपसी अमन चैन के साथ में लोग इसको स्वीकार कर रहे हैं, सौहार्दपूर्ण वातावरण बना के रखे हैं। लेकिन एक स्थान अभी भी है जो राजनीति का क्षेत्र है, अलग-अलग राज्यों में जो चुनाव होने वाले हैं, या जिस ढंग से आपने अभी जिस बात का जिक्र किया कि झारखंड में इस चुनाव में इसका असर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, क्योंकि झारखंड में काफ़ी इधर घूमा हूँ, मेरा मानना है कि निश्चित रूप से इसका प्रभाव झारखंड की राजनीति में पड़ेगा और भारतीय जनता पार्टी जो वहाँ बड़ी कठिन स्थिति में दिखाई पड़ रही थी, उसकी राजनीतिक दशा में सुधार होगा और चुनाव में इसको उनको लाभ दिखाई पड़ रहा है।
जी मृगांक, हम आपसे एक टिप्पणी इस रूप में चाहते हैं क्योंकि जिस तरीके से आपने वहां पर अयोध्या को बीते कई दिनों से देखा है, समझा है, जाना है, आज की वो रोशनी अयोध्या में जहां आ रही है वह राम राम मंदिर निर्माण की ओर जाता हुआ रास्ता साफ हो चुका है, तो वहां पर इसको लेकर क्या-क्या कुछ और बातें निकल कर आई अलग-अलग कलर्स के तौर पर?
संजय जी देखिए, दो चीज जैसे मैंने पहले भी बताया था कि आज मतलब मुझे पिछले एक दिन के अंदर एक ट्रांजिशन दिखाई दिया है, क्योंकि कल रात को दो बजे तक मैं रहा फील्ड में और मैंने देखा कि यहाँ से पलायन कराया जा रहा था, लोगों को बाहर भेजा जा रहा था, जो श्रद्धालु यहाँ आए हुए थे उन लोगों को यहाँ से बाहर भेजा जा रहा था, उसके लिए बसों का इंतजाम था। सुबह भी हमने देखा थोड़ा असमंजस की स्थिति थी, दोनों समुदायों के बीच में एक असमंजस की स्थिति थी, आ, लेकिन ऐसी एक बेचैनी जरूर थी, लेकिन कोई ऐसा नहीं था कि आ, कुछ विवाद वाली बात हो या लगातार ये हम तीन चार दिन से देख रहे हैं, विवाद वाली बात कहीं नहीं आई थी। साफ तौर पर कहा जा रहा था कि जो भी न्यायालय का निर्णय होगा वो सर्वमान्य होगा। और ये आज देखने को भी मिला कि जब फैसला आया तो कहीं किसी प्रकार की कोई नारेबाजी नहीं हुई, किसी प्रकार का कोई जश्न नहीं मनाया गया, कहीं कोई जो है पटाखे नहीं फोड़े गए। हालांकि बाजार सुबह जरूर बनते, फैजाबाद का भी बाजार बनता है, अयोध्या के भी बाजार बंद थे, लेकिन उसके बाद फैसला आने के बाद मुस्लिम समुदाय के लोगों ने भी आके सड़क पे अपनी दुकानें खोली हैं। तमाम लोग हमें मिले, आ, कुछ ऐसे भी लोग मिले जो रेलवे पटरी पे काम करते हैं और जो है सब्जी बेचने का काम करते हैं। उनसे हमने, मुस्लिम समुदाय के लोग थे, उनसे जानना चाहा कि इस फैसले का क्या असर है। एक लाइन में उन्होंने एक बात कही कि ये बहुत अच्छा हुआ, ये निर्णय हो गया, हमेशा के लिए जो विवाद था वो खत्म हो गया और हम चैन से रोटी खा सकेंगे। तो ये बात उसने एक शेर भी उसमें पढ़ के एक मुस्लिम नेता मैं सुनाया भी था, मुजफ्फर रमजी का शेर है, ये जब्र भी देखा है, ये जब्र भी देखा है, तारीख की निगाहों ने लम्हों ने खता की थी, सदियों ने सजा पाई। तो बोला जो सदियों से जो सजा पा रहे थे वो आज खत्म कर दिया। ये बहुत बड़ा निर्णय जो है आज किया गया है और हम इसका जो है।
चलिए, वो सजा की जगह अब दवा मिल गई है, हमको उसी रूप में देखने की आवश्यकता है। सजा तो वाकई आ, मिली थी उस भावना को जहां लोग इंतजार कर रहे थे इस फैसले का। विनीत जी, दरअसल अयोध्या में अब एक बात तो पूरी तरह से साफ हो चुकी है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कि राम मंदिर निर्माण अब होगा, रामलला विराजें जाएंगे पूरे और अच्छे तरीके से। वहाँ पर बहुत सारे पुरातत्व अवशेष हैं जिसकी अनदेखी होती रही है। किस तरीके से, चूंकि आप अयोध्या को बहुत करीब से दशकों से जानते रहे हैं, तो वहाँ आगे क्या-क्या आपको दिख रहा है और क्या आपका सुझाव है?
हाँ, पर उससे पहले <clears throat> मैं एक टिप्पणी करना चाहूँगा।
जी,
आपकी जो रिपोर्ट आई बम्बई से, पटना से, अयोध्या से और पूरे देश में जो चर्चा चल रही है सुबह से, एक बात बिल्कुल साफ है कि इस फैसले के का स्वागत कहिए या जो भी कारण कहिए, कोई बहुत तीव्र प्रतिक्रिया देश में कहीं भी नहीं हुई है।
कहीं नहीं है, बिल्कुल।
तो मैं तो इसको इस तरह कहूंगा कि दर्द का हद से गुजर जाना है, दवा हो जाना।
क्या बात है।
लोग जो है आ, आती आ चुके थे इस विवाद से और आजिज आ चुके थे कि भाई ये खत्म हुआ किस्सा, जान छूटी, अब आगे बढ़ो।
हाँ, आज ही जा चुके थे।
तो एक तो ये बात है, इसलिए कोई जो है रिएक्शन नहीं है, ना महाराष्ट्र में है, ना पटना में है, ना झारखंड।
बिल्कुल। हाँ, हाँ।
रही बात अयोध्या के विकास की, जी हाँ, दो वर्ष पहले मैं खास सर्वे करने गया था अयोध्या का कि वहाँ क्या काम होना चाहिए, क्योंकि पिछले सत्रह सालों से हम अपनी ब्रज फाउंडेशन के माध्यम से मथुरा और उसके आसपास के क्षेत्र में भगवान कृष्ण की लीला स्थलियों का बहुत खूबसूरती के साथ जीर्णोद्धार कर रहे हैं। तो मुझे देखकर बहुत तकलीफ हुई कि जिस राम जन्मभूमि का आंदोलन तीस साल से इतनी तेजी तेजी से चल रहा है, उस अयोध्या में भगवान राम की लीलाओं से जुड़े सैकड़ों स्थल बहुत बुरी दशा में। एक बात मैं और कहना चाहता हूँ कि अभी प्रधानमंत्री जी ने जल शक्ति अभियान शुरू किया, सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्टिव्स हैं, हिंचलाल तिवारी जजमेंट है, पानी का संकट बढ़ता जा रहा है, भूजल स्तर गिरता जा रहा है, इसलिए जलाशयों को खोदकर रेस्टोर करने की बात प्रधानमंत्री ने कही थी और एक जल शक्ति अभियान शुरू हुआ, उसके लिए विशेष रूप से बहुत बड़ा अलॉटमेंट पैसे का किया गया। अब अयोध्या के चौरासी कोस में सैकड़ों पौराणिक कुंड हैं और इन कुंडों को भगवान राम की लीला से जोड़कर उनका पौराणिक इतिहास है और इन कुंडों पर सवा सौ साल पहले अंग्रेज कलेक्टर ने शिलालेख लगवाए उनका महात्म्य लिखते हुए। आज हालत यह है कि उन ज्यादातर कुंड देश को मालूम नहीं है, ज्यादातर कुंडों पर अवैध कब्जे हैं।
देश को तो मालूम ही नहीं है इनके बारे में।
वो नेता चाहे कांग्रेस के हों, चाहे समाजवादी के, चाहे भाजपा के, उन्होंने कब्जे कर रखे हैं। किसी ने पॉलिटेक्निक बना दिया, किसी ने गेस्ट हाउस, एक धर्म निभाया कब्जा।
मतलब इस मामले में सबने एक धर्म निभाया।
और वहां एक संत हैं, एक संत हैं जो लड़ रहे सात आठ साल से, हाई कोर्ट तक लड़े और उन्होंने सारे कुंडों का इतिहास इकट्ठा किया है, उस पर ग्रंथ लेकर बेचारे मेरे ऑफिस आए थे दस पंद्रह दिन पहले, और बूढ़े हो गए, बीमार हो गए, और वो कहते हैं कि मैंने हनुमानगढ़ी में योगी जी से वचन लिया था कि मुख्यमंत्री बनोगे तो मेरे कुंडों का आप ब्रज अयोध्या का जीर्णोद्धार।
जी।
तो मैं जो देखा, इसी तरह मंदिर, इतना सुंदर मंदिर बनना चाहिए जो सदियों से हमारी अपेक्षा है, लेकिन एक मंदिर बनने से काम नहीं चलेगा। रामलला का जन्म जरूर हुआ, लेकिन रामलला जन्म होके एक कमरे में कैद नहीं रह गए, वो पूरे अयोध्या में घूमे तो राजा थे। तो
मेरे ख्याल से भारत सरकार इस पर गौर करेगी, सरकार को ही।
नहीं, इसमें इसमें मेरा एक, इसमें मुझे बहुत एक कठोर टिप्पणी करनी है।
अच्छा जी जी,
ब्रज बना, ब्रज जब सर, मोदी जी की सरकार बनी तो कृष्णा सर्किट की बात हुई। कृष्णा सर्किट का अध्यक्ष एक ऐसे व्यक्ति को बना दिया गया जिसको भगवान कृष्ण की भूमि, लीला, इतिहास का से कोई लेना देना नहीं है। और उस आदमी के अध्यक्ष बनने के बाद जो दो ढाई साल में काम हो रहा है, उस काम में इतनी ज्यादा गड़बड़ियां हो रही हैं सब। तो मेरा एक अनुरोध है, मैं प्रधानमंत्री जी को लिखता कि मैं प्रधानमंत्री जी को ट्विटर भी भेजता रहता हूँ, चिट्ठी भी लिखी है और उनके साथियों के साथ बातचीत भी होती है कि हम जब बड़ा दृश्य लेके चलते हैं कि हमें अयोध्या का, वाराणसी का, मथुरा का विकास करना है, तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो कंसल्टेंट हाईवे बनाते हैं, जो मॉल बनाते हैं, जो फ्लाईओवर बनाते हैं, वो हमारे पौराणिक शहरों का विकास नहीं कर सकते।
आज सर राम को जी लेते हैं ना। जी जी,
पर दुर्भाग्य से ब्यूरोक्रेसी उन्हीं को ले आती है सामने और वो इस तरह के स्टूपिड प्लान्स देते हैं।
नहीं अयोध्या सर क्या है ना, अयोध्या पे तो तमाम राजनीति होती रही ना, तमाम विवाद होते रहे ना, अयोध्या को जिया कहाँ गया? अब जिया जाएगा ना अयोध्या को। आप जैसे अनुभवी लोग जब एक विचार दे रहे हैं, तमाम चीज़ों जिसकी उपेक्षा हुई है उसको जाकर समझा जाएगा, और निश्चित रूप से क्योंकि वहाँ को लेकर पूरे देश की अपनी एक भावना जुड़ी हुई है और हमें लगता है कि सही समय आ गया है। धीरे धीरे जहाँ जहाँ भी जो आप जैसे वरिष्ठ जन जो देश को बता रहे हैं और तमाम राजनीति को सलाह दे रहे हैं, मेरे ख्याल से इन तमाम चीज़ों पर गौर होगा। जी
संजय, मैं इसमें ऐड करना चाहता हूँ, आपने बिल्कुल ठीक बात कही है।
जी,
सकारात्मक सोच की दृष्टि से अपने को ये देखना है कि इस भारत की आत्मा धर्म में बसती है, चाहे वो कोई धर्म संप्रदाय हो, और धर्म को भारत के समाज से अलग करके नहीं देखा जा सकता। और बुद्ध धर्म के, जैन धर्म के, सिख धर्म के, इस्लाम के, हिंदू धर्म के बहुत सारे क्षेत्र हैं देश में, पर इस देश में पर्यटन मंत्रालय तो है जो गोवा में रिजॉर्ट बनवाता है या मालाबार कोस्ट में रिजॉर्ट, लेकिन इस देश में आज तक शिक्षा नीति है, उद्योग नीति है, विदेश नीति है, पर धर्म नीति नहीं है।
उनको अपनी धारणाएं बदलकर कुछ इस तरीके से भी बनाने की आवश्यकता है। बिल्कुल
तो मैं समझता हूं कि प्रधानमंत्री को इस तरफ ध्यान देना चाहिए, एक धर्म नीति बने और धर्म क्षेत्रों के विकास की जो परिकल्पना हो वो उनके सांस्कृतिक विरासत से मेल खाती हो।
जी
इत, मतलब जब हम अयोध्या में घुसे तो हमें लगे कि हम राम की अयोध्या में हैं,
सर, हमारे स्कूल के सिलेबस में ही धर्म नीति नहीं है ना सर, दिक्कत तो यहाँ पर आ गई।
हाँ, तो लाना पड़ेगा
हमारी बुनियाद, हमारी बुनियाद पर बहुत सारा सवाल है शिक्षा नीति पर, तो पहले तो वहाँ से हम एक सुधार करें।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो बहुत सारे इश्यूज ऐसे हैं जिस पर कि आने वाले समय में चर्चा होगी।
और ये स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है।
जी हाँ बिल्कुल, लेकिन हम आज राम को इसलिए जीना चाहते हैं क्योंकि लंबे समय से एक लंबित मामला था जिसको लेकर बेहद खूबसूरत, बेहतरीन और बेमिसाल फैसला सर्वोच्च अदालत में आया है।
बिल्कुल।
क्या लगता है डीके साहब आपको कि जिस तरीके से एक फैसला आया है, जो थोड़ी तकनीकी को बताए, तकनीक को भारत के दर्शकों को, हमारे सम्मानित दर्शकों को, कि क्या इसमें और भी कुछ बातें आगे आने वाले समय में देखी जाएँगी या कब तक एक मोहलत दी जाती है एक फैसले की समीक्षा, समीक्षा को लेकर?
देखिए, जो पक्षकार इसमें असंतुष्ट हैं या जिनको लगता है कि इस विषय पर जो हमारा विषय है उस पर क्लैरिटी नहीं आई है, वो अभी इस सेम पर रिव्यू पिटीशन डाल सकते हैं।
ओके।
और रिव्यू पिटीशन का प्रावधान कॉन्स्टिट्यूशन में ही है, आर्टिकल 137 में। वो रिव्यू पिटीशन डालकर कोर्ट को बता सकते हैं कि आपके जजमेंट में ये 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 चीज़ें मुझे लगता है कि आपने उस पर ध्यान नहीं दिया है, कृपया उनको ध्यान में देते हुए दोबारा रिव्यू कर लीजिए।
लेकिन क्या ये रिव्यू पिटीशन जो है आ, क्या आ, कोई भी डाल सकता है या पक्षकार ही सिर्फ डाल सकता है?
नहीं, केवल पक्षकार डाल सकता है।
लेकिन पक्षकार में सुन्नी वक्फ बोर्ड ने खारिज कर दिया रिव्यू पिटीशन को लेकर।
नहीं, अभी तो टाइम है ना।
नहीं, लेकिन उन्होंने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करके खारिज कर दिया है।
नहीं, बाहर देखिए, आउटसाइड ऑफ कोर्ट का स्टेटमेंट और कोर्ट में जाना, कोर्ट आउटसाइड ऑफ कोर्ट के स्टेटमेंट को नहीं मानता।
जी नहीं, मैं लेकिन आपसे ये बात इसलिए जानना चाहता हूँ, आपने सही कहा है, तकनीकी बातें बिल्कुल उसको गौर करने की आवश्यकता भी है।
आप देश को कुछ भी बोल रहे हैं।
जब आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक फैसले के बाद सार्वजनिक तौर पर, आधिकारिक तौर पर जब आप एक घोषणा करते हैं, तो क्या उसके बाद भी कोई गुंजाइश बच जाती है क्या?
देखिए, हमारे देश में पब्लिक डिफेमेशन, नेशनल डिफेमेशन और सोशल डिफेमेशन पर आज तक कोई कानून नहीं है।
ओके,
इसलिए प्रधानमंत्री को डिफेम कर लीजिए, देश को डिफेम कर लीजिए, इंसान को, हाँ, वो
मतलब आपके विवेक पर छोड़ दिया गया है।
बिल्कुल।
आपके विवेक, आप पब्लिक में कुछ भी कहिए उससे बहुत फर्क नहीं पड़ता। आप न्यायालय के सामने जिस समय आए हैं उस समय न्यायालय पूछता है आपको रिव्यू करवाना है क्या, तो वो कानूनी प्रक्रिया है, कानूनी प्रक्रिया के तहत जाएँगे। वो पीसी अगर कर लिया और कल को 20 उनके सदस्य ये कहने लगे नहीं नहीं इस पर पीसी जाना है, तो वो फिर से वो इस पर रिव्यू जाना है, वो फिर से एक पीसी करेंगे और कहेंगे साहब हम उस समय हमसे गलती हो गई क्योंकि हमने ऐसा ऐसा किया, इसलिए अब हम इस पर रिव्यू पिटीशन डालना चाहते हैं।
अब हम रिव्यू पिटीशन डालते हैं।
तो
लेकिन लेकिन बड़ा सवाल ये है अंबर जी कि क्या आपको लगता नहीं कि जिस तरीके से अवाम इस फैसले के पक्ष में दीवार की तरह खड़ी है, ऐसे में कोई इस तरीके का बार बार एक बयान को बदलता हुआ कदम बढ़ाने की ज़रूरत यदि करता हो तो फिर अवाम को किस तरीके से, समाज को किस तरीके से उसे देखना चाहिए, रिएक्ट करना चाहिए?
देखिए, आवाम ने जो जिस तरीके से देखना चाहिए वो आवाम ने आज दिखा दिया है इस फैसले का स्वागत करके।
जी
लेकिन राजनीति इस पे जिस तरीके से होती आई है तो उम्मीद हम करते हैं कि आगे ऐसा नहीं होगा। जिस तरीके से सुन्नी वक्फ बोर्ड ने, हालाँकि सुबह ये खबरें आ रही थी कि वो रिव्यू पिटीशन के लिए जाएँगे, लेकिन दोपहर के बाद ये खबर आई, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बोला कि हम रिव्यू पिटीशन के लिए नहीं जाएँगे और सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत करते हैं। तो ये वाकई में स्वागत योग्य कदम है। जिस तरीके से हम अपनी जो हमारे देश की सांस्कृतिक सौहार्द की हम बात करते हैं, हमारे देश में जिस तरीके से हम लोग एक साथ हमेशा से रहते आए हैं, तो ये उसके लिए देश भर में एक मिसाल कायम करता है कि हाँ, हम किस तरीके से रहते हैं। पाकिस्तान हमेशा इंतज़ार में रहता है कि भारत में मुसलमानों के साथ ये शोषण होता है, वो होता है।
नहीं, पाकिस्तान को तो ये नागवार गुजरेगा ही ना कि हम आप अमन चैन से यहाँ क्यों रहें।
जी, मैं वही बोल रही हूँ। तो जो दुनिया भर में अलग-अलग देश नजरें गड़ाए बैठे थे कि अब क्या होगा और किस तरीके से मुस्लिम धर्म, मुस्लिम समाज की तरफ से क्या शुरुआत होगी, तो वो उस सब पे कहीं ना कहीं विराम लग जाता है।
जी
तो ये बहुत खूबसूरत कदम है सुन्नी वक्फ बोर्ड की तरफ से।
जी।
और ये हमारे देश की खूबसूरती है। हमारे देश में जो कोई भी आया है हम उसको अपना अपना रूप देके, अपना रंग में रंग के भारतीय बनाकर आप उसको अपना बना लेते हैं। जिस तरीके से भारतीय मुसलमान रहते हैं वो हमारे देश में ही एक अनोखे रूप से रहते हैं। किसी भी देश में हम चले जाएं मुसलमान इस तरीके से नहीं रहते। ये हमारा सांस्कृतिक और जो बिल्कुल बिल्कुल वो कहीं भी नहीं मिलता, वो कहीं नहीं मिलता।
जो आज़ादी, जो अमन चैन यहाँ पर है वो दुनिया में कहीं नहीं है, और वो चाहे आप कोई किसी भी धर्म, जाति, समुदाय, वर्ग के हों।
और जी, जीवन शैली की बात करें या रीति रिवाज की बात करें, वो सब एक है, सिर्फ हमारी पूजा, पूजा पद्धतियां अलग हैं, सिर्फ इतना डिफरेंस है।
जी बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। जब जब आप देश से बाहर जाते हैं तब आप समझ पाते हैं कि आपका देश क्या है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अपने मुल्क में रहते हुए आप उस महक को नहीं महसूस कर पाते सही तरीके से, इसलिए हमें लगता है कि देश से बाहर जाकर भी देख कर आए कि दुनिया कैसी है। बहरहाल एक रिपोर्ट देख लेते हैं, फिर उसके बाद चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या मामले पर अपना ऐतिहासिक फैसला तो दे दिया है। मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई के नेतृत्व वाली पांच सदस्यीय पीठ ने कहा कि आस्था के आधार पर फैसला नहीं होगा और नहीं हुआ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने हिंदू पक्षों की दलील को मजबूत माना। क्यों मजबूत माना गया, देखते हैं ये विशेष रिपोर्ट।
सुप्रीम कोर्ट ने दोनों पक्षों की ओर से पूरी दलील सुनने के बाद माना कि बाहर हिंदू पक्षों की ओर से पूजा सदियों से चलती आ रही है। इसके अलावा मुस्लिम पक्ष अंदर के हिस्सों में अपना एक्सक्लूसिव पोजीशन साबित नहीं कर पाया। कोर्ट ने यह भी कहा कि जो पुरातात्विक प्रमाण मिले हैं उसकी अनदेखी नहीं की जा सकती, इसलिए खुदाई के सबूतों को सबूत माना गया। सुप्रीम कोर्ट ने रामलला विराजमान को कानूनी मान्यता दी। सुप्रीम कोर्ट ने माना कि हिंदू अयोध्या को राम का जन्मस्थान मानते हैं, साथ ही मुख्य गुंबद को ही जन्म की सही जगह मानते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने दोनों पक्षों की ओर से पूरी दलील सुनने के बाद माना कि बाहर हिंदू पक्षों की ओर से पूजा सदियों से चलती आ रही है। इसके अलावा मुस्लिम पक्ष अंदर के हिस्से में अपना एक्सक्लूसिव पोजीशन साबित नहीं कर पाया। कोर्ट ने यह भी कहा कि जो पुरातात्विक प्रमाण मिले हैं उसकी अनदेखी नहीं की जा सकती, इसलिए खुदाई के सबूतों को सबूत माना गया। सुप्रीम कोर्ट ने रामलला विराजमान को कानूनी मान्यता दी। सुप्रीम कोर्ट ने माना कि हिंदू अयोध्या को राम का जन्मस्थान मानते हैं, साथ ही मुख्य गुंबद को ही जन्म की सही जगह मानते हैं। सुप्रीम कोर्ट के इस तथ्य पर भी ध्यान दिया गया कि किसी भी पक्ष ने अयोध्या में राम का जन्म होने के दावे का विरोध नहीं किया। ये भी स्वीकार किया गया कि विवादित ढांचे में पुरानी संरचना की चीजें इस्तेमाल हुई, जैसे कसौटी के पत्थर, खंभे आदि। हालांकि एएसआई ये नहीं बता पाया कि मंदिर तोड़कर विवादित ढांचा बना था या नहीं। इसके अलावा ये तथ्य भी है कि 12वीं से 16वीं सदी तक वहां क्या हो रहा था, ये प्रमाणित नहीं है।
लेकिन कोर्ट ने माना कि विवादित जगह पर हिंदू पूजा करते रहे थे। गवाहों के क्रॉस एग्जामिनेशन से हिंदू पक्ष का दावा झूठा साबित नहीं हुआ। ऐतिहासिक ग्रंथों, यात्रियों के विवरण, गजेटियर्स के आधार पर दलीलें रखी गईं। हिंदू पक्ष का दावा चबूतरा, भंडार और सीता रसोई से भी मजबूत हुआ। साथ ही कहा गया कि यहाँ हिंदू परिक्रमा भी करते थे। कोर्ट ने ये भी माना कि 1856 से पहले हिंदू भी अंदरूनी हिस्से में पूजा करते थे। रोकने पर वो बाहर चबूतरे पर पूजा करने लगे। ये भी माना गया कि हिंदू मुख्य गुंबद के नीचे गर्भगृह मानते थे, इसलिए रेलिंग के पास आकर पूजा करते थे। कोर्ट ने माना कि यात्रियों के वृतांत और पुरातात्विक सबूत हिंदुओं के हक में हैं, यानी कुल मिलाकर विवादित जगह पर राम मंदिर के पक्ष में प्रमाण माने गए। सहारा समय के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
तो ये सारे तर्क और उस रोशनी में तमाम वो एविडेंस जो कहीं न कहीं मजबूती देता था और इसीलिए ये फैसला आया और वाकई ये वो फैसला है जहां जाकर मृगांक दरअसल इस फैसले के बाद अब आगे क्या शेड्यूल है अयोध्या को लेकर, क्या कुछ अपडेट आपको मिल पा रहा है कि कल क्या है परसों क्या है, क्योंकि धारा 144 तो लगी हुई है, तो क्या उसको जिस तरीके से पूरे देश में अमन चैन है और किसी तरह की कोई नेगेटिव सुगबुगाहट नहीं दिख रही है, तो क्या कुछ ऐसी प्रशासनिक जानकारी आप तक पहुंच पाई है?
देखिए, अभी फैसला आया है और मुझे लगता है प्रशासन और जो शासन है वो दोनों इस फैसले को डिटेल स्टडी करेंगे और क्योंकि जिस तरह से उसमें कहा गया है कि तीन महीने के अंदर जो है रामलला का जो है जो ट्रस्ट बनाया जाएगा और उसके बाद ट्रस्ट बनने के बाद वो जो प्रक्रिया है मंदिर बनाने की शुरू होगी। लेकिन अभी इस तरह की यहाँ कोई हलचल नहीं दिखाई दे रही कि कोई बड़ा मूवमेंट जो है यहाँ होने वाला हो कि कल कोई बड़ा नेता यहाँ पहुंच रहा हो या कोई बड़े धार्मिक गुरु यहाँ पहुंच रहे हो, इस तरह का कोई मूवमेंट या कोई जानकारी अभी तक नहीं मिली है। लेकिन ये साफ तौर पे यह है कि इसको लेकर जो प्रक्रिया शुरू होनी है वो शायद वीएचपी और आरएसएस के अंदर जो है प्रक्रिया शुरू कर दी गई है, क्योंकि आज कुछ जो है सेवक कार सेवक हमें मिले थे जो बातचीत करते हुए है कि जल्दी जो है यहाँ पर जो शिलाएं रखी हुई हैं जो मंदिर के लिए पहले लाई गई थी उनको शायद जो है तराश के जो साफ करके दोबारा से मंदिर की निर्माण में लगाया जाएगा और जितनी जरूरत पड़ेगी उसके हिसाब से और तैयार की जाएंगी। तो ये शायद अब अगले आने वाले दिनों के अंदर कुछ चीजें जो है दिखाई देंगी जिस तरह से ये प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। और मुझे लगता है उस दौरान जो है जिस तरह से कोर्ट का ऑर्डर आया है उस दौरान जो है जो ट्रस्ट है उसका फॉर्मेशन हो जाएगा और उसके बाद ही निर्माण शुरू होगा। लेकिन लगता है कि जमीनी जो चीजें हैं वो ग्रास रूट लेवल की जो चीजें हैं वो पूरी कर ली जाएंगी, क्योंकि कार्यशाला के अंदर मंदिर का जो डिजाइन है वो ऑलरेडी बना के रखा हुआ है। अब जो ट्रस्ट बनेगा क्या वो उस डिजाइन को अप्रूव करेगा, उसी डिजाइन के साथ जाएंगे, या अब तक जितने पक्षकार थे क्या वो ट्रस्ट के अंदर मौजूद आए होंगे या नहीं होंगे, ये भी एक सवाल रहेगा। तो अभी लगता है कि थोड़ा सा जो कानूनी प्रक्रिया है, ये ट्रस्ट बनाने की जो प्रक्रिया है उसका इंतजार करना पड़ेगा कि कौन-कौन पक्ष का जो अब तक थे, जिन्होंने दावा किया था, उनमें वो रखे जाएंगे या नहीं रखे जाएंगे, या विश्व हिंदू परिषद के लोग रहेंगे या नहीं रहेंगे, आरएसएस के लोग उस ट्रस्ट के अंदर रहेंगे या नहीं रहेंगे, या फिर जो जो मॉडल अप्रूव किया गया है वो उसको अप्रूव करेंगे या नहीं करेंगे।
जी
तो अभी थोड़ा सा इंतजार करना होगा जब तक ये प्रक्रिया चलती है। जी।
जी मयूर साहब, क्या आपको लगता है कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री ने अपने उद्बोधन में राष्ट्र के नाम संबोधन में कुछ खास बातों पर गौर करने की और इशारा भी किया था, बर्लिन की दीवार का जिक्र उन्होंने 9 नवंबर की तारीख को ध्यान में रखते हुए किया, तो क्या इस फैसले के बाद एक इशारा उस ओर जा रहा है कि जहां हम बिछुड़ गए थे, जहां बिखरे पड़े थे, राष्ट्र निर्माण उस तरीके से हो, उस पर हमें अब ध्यान देना चाहिए?
देखिए, इस समय पर अगर हम सभी राजनीतिक दलों के मुखियाओं के यदि बयान सुने तो किसी ने भी कोई भी भड़काऊ बात नहीं कही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी लोगों को शांति और सौहार्द की बात की है कि आप भी शांति बनाए रखिए और जिस तरह से बर्लिन वॉल गिर गई थी और एक दूसरे को गले लगाया था उस तरह से गले लगाइए। लेकिन देखिए, इस पूरे फैसले से भले ही सुन्नी वक्फ बोर्ड ने इस समय स्टेटमेंट दे दिया हो कि आ, आ, वो इस फैसले को मान लेते हैं, लेकिन एक तबका अभी भी ऐसा होगा जो इस फैसले से खुश नहीं होगा। तो सभी तरह से सभी राजनीतिक दल और सभी नेता इस समय प्रयास यही कर रहे हैं कि किसी को मन दुख न हो और जिन लोगों का मन दुखा है उनको कैसे समझा लिया जाए और एक दूसरे के साथ फिर एक बार सौहार्द बनाकर आगे कैसे बढ़ा जाए। बहरहाल आज जब एक दोपहर को डेढ़ बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई महाराष्ट्र के नागपुर में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंचालक मोहन भागवत की, तो एक दिलचस्प सवाल उन्हें पूछा गया। उन्हें यह पूछा गया कि काशी का क्या होगा, मथुरा का क्या होगा, <laughs> और उन्होंने एक सूचक जवाब दिया। उन्होंने ये कहा कि आरएसएस का काम है कि मनुष्य को निर्माण करना, उसके बाद एक अच्छे कैरेक्टर को निर्माण करना, और फिर वो कैरेक्टर, वो ऑर्गेनाइजेशन कौन से आंदोलन चलाते हैं, इसमें संघ का कोई भी हाथ नहीं होता। तो आने वाले दिनों में बहुत सारी चीजें जो है वो अनफोल्ड होंगी। देखिए, राम जन्मभूमि में एक बात फिर से दोहराना चाहूंगा यहाँ पे, ये वो आंदोलन है जिस आंदोलन ने इस देश की दशा, दिशा, राजनीति, जनमानस और बहुत सारी चीजें हमेशा हमेशा के लिए बदल के रख दी। यदि आप ध्यान से देखेंगे तो कांग्रेस पार्टी के जो जो जड़ें मजबूत थी वो वीक होना कब से शुरू हो गया, तो वो राम जन्मभूमि आंदोलन के बाद। भारतीय जनता पार्टी इस देश में मजबूत कब से हुई, तो वो राम जन्मभूमि आंदोलन के बाद। तो ये एक बहुत बड़ा टर्निंग मैटर है आज, जिसका जजमेंट आया है सैकड़ों साल के जो दो समुदायों के बीच के संघर्ष के बाद का, इस समय भले ही हम सारी चीजों को रिलैक्स मूड में देख रहे हो, लेकिन ये जो पूरी की पूरी जो कहानी चली, कोर्ट में चली, सड़कों पर चली, इंटरनेशनल इसके इफेक्ट्स हमें देखने को मिले।
जी।
इसके बाद जो होने जा रहा है, पहले तो ये राम मंदिर बन जाएगा, छह आठ महीने साल भर तक तो इस पर कोई बवाल नहीं होगा, लेकिन उसके बाद मेरा ये मानना है, मैं ये जरूर मानता हूँ कि आने वाले दिनों में इसका राजनीतिकरण जो है वो जरूर होगा।
ठीक। मुकेश जी, क्या आपको लगता है, ठीक यही सवाल आपसे, क्या हम इन तमाम सवालों के साथ एक सवाल और मैं जोड़ देता हूँ कि एक चैप्टर क्लोज हुआ और बहुत ही आराम से, आसानी से, बहुत ही सहजता से, सुंदरता से, खूबसूरती से, बेमिसाल तरीके से जितने भी शब्द आप गढ़ सके वो गढ़ ले, क्या अब जन सरोकार के मुद्दों पर आगे राजनीति चलेगी या इसको एक और पार्ट टू की ओर हम देख पा रहे हैं?
दो तीन बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें इस आज के दिन से देश में दिखाई पड़ रहा है संजय जी। सबसे बड़ी बात दिखाई जो पड़ रही है वो आम लोग जो हैं, जो आम जनमानस है, वो गरीब है, गाँव में है, दूर दराज के इलाकों में है, शहर में है, लेकिन उनके बीच में जो अमन चैन की बात दिखाई पड़ रही है, इस निर्णय को जिस ढंग से स्वीकार करने की बात दिखाई दे रही है, संविधान को स्वीकार करने की बात दिखाई दे रही है, न्यायिक प्रक्रिया पर पूरा भरोसा दिखाई पड़ रहा है, यह अपने आप में अद्भुत है। क्योंकि बड़ा वर्ग जो है, देश अगर इसको स्वीकार करता है, देश की जनता इसको स्वीकार करती है, तो छोटे असंतुष्ट वर्ग हो सकते हैं, वो समय काल में खड़े होंगे, वो राजनीतिक दृष्टिकोण से लाभ लेने के लिए खड़े हो सकते हैं, लेकिन वो अर्थहीन हो जाएँगे। क्योंकि जहाँ जनता होती है, जहाँ देश का जनमानस होता है, चीज़ें उस ढंग से तैयार होती है। तो जनमानस ने इस बात को इस, इस ढंग की भूमि तैयार कर दी है कि इस मुद्दे पे आगे किसी ढंग का जो विवाद है वो न खड़ा हो, इसको स्वीकार किया है। दूसरी बात हम जो देख रहे हैं कि न्यायिक प्रक्रिया जो है उसने इस बात को साबित किया है कि कहीं ना कहीं आज पूरे दुनिया में अगर किसी देश की न्यायिक प्रक्रिया को देखने के लिए एक बड़े जजमेंट, ऐसे जजमेंट को, को बड़ा बड़े लंबे समय के बाद ऐसा जजमेंट देखने के लिए मिलता है और देखने की इच्छा होती है संजय जी। मुझे नहीं लगता है कि दुनिया में कुछ कुछ लंबे समय में दो चार दशक में भी ऐसे निर्णय के लिए लोगों को इतना इतनी आकांक्षाएं थी या इतनी आतुरता थी, तो उस आतुरता को जिस ढंग से लोगों ने स्वीकार किया है वो भी बड़ा महत्वपूर्ण है। न्यायिक प्रक्रिया के दृष्टिकोण से ये दूसरी सबसे लंबी बहस थी। संविधान पीठ के पांच सदस्यों की बैठक 40 दिनों तक चली, केशवानंद भारती केस में केवल अड़सठ दिन तक ये चली थी। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है और इसके हर एक बिंदु और पक्ष की जो है विवेचना की गई है। तो न्यायिक प्रक्रिया की जिस ढंग से मजबूती और जिस ढंग से उसकी गहराई दिखाई दे रही है और जनमानस के साथ उसका जुड़ाव दिखाई दे रहा है, यह भी बहुत अद्भुत है। आखिरी शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि राजनीति को जो जनमानस है उसको स्वीकार करना पड़ेगा और जनमानस ये कह रहा है कि हम अमन चैन के साथ हिंदू भाई मुस्लिम भाई साथ में रहना चाहते हैं और तरक्की करना चाहते हैं, देश को आगे बढ़ाना चाहते हैं।
यही बेहतर तरीका भी है राष्ट्र को मजबूत करने के लिए मुकेश जी। और दरअसल क्या है कि जब प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि हमें राष्ट्र निर्माण की ओर चलना चाहिए और जब भारत के लोकतंत्र को इस रूप में परिभाषित किया जाता है कि ये आज पता, आज दुनिया को पता चला कि भारत कितना जीवंत और सबसे मजबूत लोकतंत्र है, सबसे बड़ा लोकतंत्र तो है ही। खैर, उत्तर प्रदेश के यूपी सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने फैसले का स्वागत किया। केस में पक्षकार रहे यूपी सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने कहा कि वो इस फैसले पर पुनर्विचार याचिका दायर नहीं करेगा। बोर्ड अध्यक्ष जफर फारूकी ने कहा कि वो कोर्ट के फैसले का स्वागत करते हैं और फैसले को चुनौती देने का उनका कोई इरादा नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि सुन्नी वक्फ बोर्ड ने बहस में अपने दावे को बदला, पहले कुछ और कहा, बाद में मिली रचना को ईदगाह कह दिया। स्पष्ट है कि बाबरी मस्जिद खाली जमीन पर नहीं बनी थी, नीचे विशाल रचना थी। वो रचना इस्लामिक नहीं थी, वहां मिली कलाकृतियां भी इस्लामिक नहीं थी। एएसआई ने वहां बारहवीं सदी का मंदिर बताया। मुस्लिम पक्ष ने अपनी दलील में दावा किया था कि मस्जिद बनने से उन्नीस सौ उनचास ईस्वी तक वहां लगातार नमाज पढ़ी जाती थी, लेकिन अठारह सौ छप्पन से सत्तावन तक ऐसा होने का कोई सबूत नहीं मिला। इसके अलावा सुन्नी बोर्ड सुप्रीम कोर्ट को एडवर्स पोजीशन की दलील साबित करने में भी नाकाम रही। सहारा समय के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
सुन्नी वक्फ बोर्ड का ये बयान बहुत ही मैच्योर और स्वागत योग्य बयान था। खैर, समझने की कोशिश और भी कुछ करते हैं, कुछ एक पहलू रह गए हैं क्योंकि अब बड़ा सवाल दूसरा है। डीके साहब, क्या आपको लगता है कि जिन कारणों से हमें हम बहुत संतुष्ट हो रहे हैं वहां एक नई चुनौती आने वाली है क्या? जितने भी स्टेक होल्डर्स थे इस आंदोलन को लेकर, इस मामले को लेकर, इस विवाद को लेकर, वो अब ट्रस्ट की ओर अपना अधिकार जताने की कोशिश करेंगे और संभव है कि वो एक चुनौती होगी।
केवल वो नहीं, ये जो 26 डिफेंडेंट थे, केवल मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, केवल वो नहीं, जितनों ने इन आंदोलनों में भाग लिया, जितने संगठनों ने भाग लिया, वो सबकी एक विश होगी कि साहब हमने यहाँ तक आंदोलन लेकर आए थे और हमने ये कर लिया, अब हमें ट्रस्ट में स्थान दिया जाए ताकि निर्माण में भी मेरी भूमिका हो।
जी।
<laughs> और मुझे लगता है कि ये ये नया टॉपिक खुलेगा, बिल्कुल ये पिटारा खुलेगा और ये अगले तीन महीने तक यही रहने वाला है कि जैसे ही सरकार उस पर स्कीम बनाकर लाएगी, जैसा डायरेक्शन है सुप्रीम कोर्ट का,
नया नया अध्याय।
हम्म।
जैसे ही स्कीम बनाकर लाएगी तो लोग उसमें प्रतिनिधित्व मांगेंगे, क्योंकि देश में मुझे नहीं लगता कि एक भी संगठन हिंदुओं का ऐसा था जिसने उसमें कुछ ना कुछ रोल प्ले ना किया हो।
बिल्कुल।
लेकिन क्या ये संभव है कि सबको उसी रूप में आप स्थान
मैंने ब...
ये तो पॉसिबल नहीं है।
दें, क्योंकि ये धर्म का मामला है तो सौदा तो है नहीं, ये चैलेंज है गवर्नमेंट के लिए।
ये चैलेंज है, ये चैलेंज है, क्योंकि राम मंदिर आंदोलन को मैंने अपनी आँखों से देखा है।
ये अब दूसरा बड़ा चैलेंज है।
मैं छोटा था तो माँ पूड़ियाँ बनाकर दे देती थी और कहती थी जाओ ये आए हैं, इनको कोई तो भोजन देगा। तो हम अपनी साइकिल पर रखकर पीछे जिस स्कूल में मैं पढ़ता था उस स्कूल की बाउंड्री कहाँ से टूटी है मुझे मालूम होता था, और हम वहाँ से जाकर वो पूरा का पूरा टोकरा अंदर भेज देते थे। वो परिस्थिति मैंने देखी है जब आप रोड क्रॉस नहीं कर पाते थे, आंदोलन इस स्तर पर था। वो सब और उनके जो बड़े संगठन, उनको जो मैनेज करने वाले, जिन्होंने शिला ले शिला पूजन किया था, जिन्होंने भूमि पूजन किया था, जिन्होंने वो राम ज्योति जलगाई थी, वो सब इच्छा तो उनकी होगी ना कि मरने
जी।
बिल्कुल।
से पहले भगवान राम के इस कार्य में मेरा भी कुछ योगदान इस प्रकार से हो जाए कि निर्माण में मेरा योगदान हो जाए। वो सब उम्मीद करेंगे।
तो सर सवाल यह है कि इस देश के हजारों लाखों आ, आ, जो भी श्रद्धालु रहे हैं वहां पर जाकर राम को लेकर तमाम अपने अरमानों को लेकर चले थे, तो सबको नमस्कार इस रूप में करने की आवश्यकता है कि उन्हें अयोध्या को राम मिल गए, रामलला मिल गए, और ऐसे में ये बहुत बड़ा संतुष्टि का कारण भी होना चाहिए। क्या मृगांक इस तरह के स्टेक होल्डर्स के कुछ क्लेम भी हो सकते हैं आने वाले समय में, और वो एक बड़ी चुनौती नजर आएगी? आप चूंकि अयोध्या में हैं, उस धरती से तमाम चीजों को आप महसूस भी कर रहे होंगे।
संजय जी, मैं जो अभी थोड़ी देर पहले अपना वक्तव्य दे रहा था उसमें भी मैंने ये बात कही थी कि कौन-कौन लोग अब आगे सामने आएगा, आ, क्योंकि ये धर्म और सियासत का जुड़ा हुआ मामला है। और नूर साहब ने एक बहुत अच्छा शेर कहा था, बादशाह, बादशाहों का फकीरों से ज्यादा रुतबा ना था, तब धर्म और सियासत में रिश्ता ना था। लेकिन यहाँ बात कुछ ऐसी है कि धर्म और सियासत में रिश्ता नजर आ रहा है। तो सबसे बड़ी बात ये रहने वाली है कि जो स्टेक होल्डर्स है इसके अंदर, वो स्टेक होल्डर्स कैसे कैसे अपना रिप्रेजेंटेशन करेंगे। तो मुझे तो यही समझ में नहीं आ रहा कि तीन महीने के अंदर जो रिप्रेजेंटेशन होने वाला है, क्या ये ट्रस्ट, ट्रस्ट जमीन पर उतर पाएगा?
एग्जैक्टली।
क्या क्या कौन कौन कितने दावे और कौन कौन कितने सदस्य उस ट्रस्ट में अपने।
चलिए, बहुत सारे सवाल हैं, इसको समझने की आवश्यकता है, कुछ वक्त पे छोड़ते हैं। मुकेश जी, क्या चैलेंजेज आपको नजर आ रहे हैं?
जो भी समस्याएं खड़ी होंगी, चूँकि मामला सुलझ गया है तो ये जो बातें होंगी वो घर के अंदर की बातें होंगी और इसका समाधान बैठ के निकाला जा सकता है, चूँकि इसके लिए कोई बाहर के लोग नहीं हैं और ये एक ढंग ढंग से जो वहाँ सोच बनी हुई है, जिस ढंग से एक अच्छा एक, एक अच्छा सौहार्दपूर्ण वातावरण बना हुआ है, तो जो भी उसमें है, चूंकि संगठन काफ़ी हैं, संगठन की अपनी चुनौतियां हैं, संगठन की अपनी मांगें होंगी, लेकिन बैठ मिलके उनको सुलझाया जा सकता और सरकार इस बात को सुलझाने के लिए संकल्पित दिखाई दे।
जी। चैलेंजेस हैं यानी कि अंबर जी क्या आपको लगता है चैलेंजेस क्या क्या और होंगे?
देखिए, ये बहुत बड़ी चुनौती रहेगी सरकार के लिए जो अ, सुप्रीम कोर्ट ने दिशा निर्देश दिया है कि आप एक ट्रस्ट बनाएं और अ, कुछ नियम भी बनाएं उसके, तो ये सरकार के लिए जो स्टेक होल्डर्स है उनको अ, एक अ, एक तरीके से एक शांत करना या वो हर कौन-कौन अपनी डिससेटिस्फाई करना, वो उनके लिए बहुत बड़ी, अ, बहुत बड़ा एक चैलेंज रहेगा।
सेटिस्फाई करना।
और दूसरी बात यह है कि मुझे लगता है सबसे बड़ी जीत यही है कि भगवान राम की जीत हुई है, तो उन पक्षकारों को ये मानते हुए कि उनमें उनकी भागीदारी रही, इससे बड़ी कोई जीत नहीं हो सकती और इससे बड़ी कोई भागीदारी नहीं हो सकती।
जी। <laughs> जी। राम की जीत यानी हमारी जीत, इसको मानकर ही हमें जीना भी चाहिए, तभी हिंदुस्तान की जीत है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
पारिक साहब, चैलेंजेस को लेकर क्या आपकी दृष्टि कहती है संक्षेप में?
वेल, uh, बाकी लोगों ने जो चैलेंजेस बताए हैं वो सोशल और राम मंदिर से जुड़ा हुआ चैलेंज बता रहे हैं, लेकिन मैं पॉलिटिकल चैलेंज की बात करूंगा क्योंकि मैं इस शो में सिर्फ पॉलिटिकल की बात कर रहा हूं शुरुआत से।
जी।
देखिए, पॉलिटिकल चैलेंज बहुत बड़ा होगा। ये एक वो आंदोलन है जिस आंदोलन को आगे बढ़ाकर बीजेपी बढ़ी हुई। अब ये आंदोलन समाप्त होने जा रहा है, राम मंदिर बन गया, अब आगे क्या?
What next?
बीजेपी कौन सी राजनीतिक लीक को लेकर आगे बढ़ती है, अगला कौन सा आंदोलन लेके आगे बढ़ती है, अगला कौन सा मुद्दा लेकर आगे बढ़ती है, और।
जी। चलिए हम भी इंतजार करेंगे साहब, समय की पाबंदी, हम धन्यवाद करते हैं पारिक साहब आपका बहुत धन्यवाद, अंबर जैदी जी आपका बहुत धन्यवाद, डी के दुबे साहब आपका बहुत धन्यवाद, मुकेश जी आपका बहुत धन्यवाद तमाम अपडेट के लिए, मृगांक प्रभाकर आपका। तो जिंदगी की हिंद की खुशबू बनाइए, जिंदगी को हिंद की खुशबू बनाइए, आज रिश्ते जख्म पर मरहम लगाइए। कैसा फसाद मंदिर मस्जिद का दोस्तों, हर कदम पे सबको हम सफर बनाइए। सहारा पड़ाव।